सोयाबीन की फसल में टॉनिक का उपयोग किया जाए और कौन से टॉनिक का उपयोग किया जाना चाहिए, तो आप लोगों से सलाह है कि हमारे यहाँ जो भी शोध हुआ है, अनुसंधान हुआ है, उस आधार पर सोयाबीन की फसल में कोई भी टॉनिक आर्थिक लाभ नहीं देता है। मतलब जितनी लागत लगती है उतना ही हमें आय होती है, बराबर आय होती है, तो इसलिए यह आर्थिक लाभ वाला आ, नहीं होता है। तो हम किसी भी टॉनिक की अनुशंसा सोयाबीन की फसल में नहीं करते हैं। तो कोई भी अनुचित रसायन का उपयोग न करें और सोयाबीन की काश्त को न बढ़ाएं, क्योंकि इससे अधिक आर्थिक लाभ नहीं प्राप्त होगा। अब जिन किसान भाइयों को ऐसा लगता है कि मेरी फसल कमज़ोर है, फलियां लग गई है और उसमें दाने भरने की स्थिति आ चुकी है, तो मेरा केवल किसान भाइयों से कहना है कि इस प्रकार की फसल में आप डीएपी दो प्रतिशत का घोल या फिर इफ़को उन्नीस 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 का दो प्रतिशत का घोल का छिड़काव कर सकते हैं, जिसमें कि दाने अच्छे से भर जाएंगे और दाने में चमक भी आ जाएगी और आपको इससे लाभ भी होगा। तो इस तरह से आप सोयाबीन की फसल में डीएपी या इफ़को उन्नीस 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 का छिड़काव कर सकते हैं। तो इस तरह से आप काश्त को न बढ़ाएं और अधिक कम लागत में अधिक लाभ लें। तो इस तरह से हमारी अनुशंसा है। और कोई टॉनिक का छिड़काव न करे, कोई अनुचित रसायन का छिड़काव न करे, जिससे कि सोयाबीन की लागत बढ़े और हमें आर्थिक लाभ कम हो। तो यही मेरी सलाह है कि आप किसी भी रसायनों में, अनुचित रसायनों में का प्रयोग न करें। धन्यवाद।